Hello friends, CA final elective paper risk management का नवंबर 2020 का पेपर का एनालिसिस मैं यहाँ पर करवाऊंगा। जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है और जिनका पेपर अच्छा हुआ है वो इस एनालिसिस को एग्ज़ाम होने के बाद देखें। जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है और जिन्हें कुछ डाउट है, जिन्हें ऐसा लग रहा है कि उनका पेपर अच्छा नहीं हुआ है, वो इस एनालिसिस को ज़रूर देखें। हो सकता है ये एनालिसिस उनके लिए एक वरदान की तरह हो और वो अपने डिसीजन को वापस रिकंसिडर करें अगर उन्होंने ऑप्ट आउट का सोचा है तो। और जिनका जनवरी 21 ऑनवर्ड्स एग्जाम है वो तो इन वीडियो को जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं एनालिसिस। तो पेपर का जो पूरा जो मैंने देखा तो मुझे पेपर काफ़ी आसान लगा। Paper was very very simple as expected. और डेफिनेटली यहाँ पर आपके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस आप कितना बेटर फ्रेम करके लिख रहे हैं वो निर्भर आपके ऊपर करता है। MCQ के जितने भी पार्ट्स थे वो भी मुझे आसान लगे। हाँ, थोड़ा सा क्योंकि Risk Management में एक जो प्रॉब्लम रहती है कि एक रिस्क को ज़्यादा फोकस किया जाता है तो थोड़ा सा आंसर ढूंढने में दिक्कत होती है। इस पे भी मैंने आपको अलग से कीवर्ड्स लिखवा दिए थे, चाहे वो ERM चैप्टर क्यों ना हो, चाहे वो ऑपरेशनल रिस्क क्यों ना हो। तो अगर आपने प्रॉपर तरीके से क्लास किया था तो आपको ये पेपर काफ़ी आसान लगा होगा। हाँ, Elective Paper का सबसे पहले ये रहता है कि हम पेपर तो दे देते हैं, हमें यह नहीं पता होता कि हमारा पेपर कैसा गया है अनलेस अनटिल आपको मार्क्स नहीं मिल जाता। सो ये फीलिंग हमेशा रहता है और ये नॉर्मल फीलिंग है क्योंकि टू द पॉइंट कभी आंसर नहीं हो सकता, काफ़ी सब्जेक्टिव होता है। CASE STUDY मतलब ही आपकी खुद की नॉलेज, खुद की एनालिसिस आप वहाँ पर लिखते हैं, तो टू द पॉइंट आंसर मिलना बड़ा मुश्किल है। तो आइए शुरू करते हैं एनालिसिस। तो सबसे पहले एक ऑप्शनल क्वेश्चन होता है जो आपको छोड़ना होता है, और CRPL एक कंपनी है, FMCG सेक्टर की कंपनी है। सो हमने FMCG के सेक्टर की कंपनीज का research जरूर किया होगा। बहुत सारे यहाँ पर डाटा दिए हुए हैं और लेट्स सी इन्होंने क्या पूछा है। ठीक है, केस स्टडीज आपको पढ़ना है और यहाँ पर आपको MCQ पूछा गया है और MCQ मुझे आसान लग रहा है एक बार जो मैं पढ़ पा रहा हूँ, बाकी आपको देखना होगा कि आपको किस MCQ में डाउट है तो मैं उसका आंसर जरूर ढूंढ लूंगा और आपको बता दूंगा। ठीक है, सो, यहाँ पर MCQ के बाद हम डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन में आते हैं। What are the specific controls that you would suggest for the issues observe by CRPL। तो आप देख सकते हैं ये जनरल एक डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है कि आप क्या उन्हें सजेस्ट देंगे, क्या-क्या कंट्रोल्स उन्हें करना चाहिए, ठीक है, फाइन। और ये एक बहुत खुशी मिलती है जब 1.7 जो क्वेश्चन आया है, मैंने लास्ट मोमेंट में आपको इंटर एफएम, ये इंटर एफएम का क्वेश्चन, अगर कोई बच्चा इंटर एफएम का मेरा ये वीडियो देख रहा है तो ये क्वेश्चन वो कर देगा, सेंसिटिविटी एनालिसिस। तो मैंने इंटर एफएम का आपको पूरा पूरा क्लास करवाया था, मैंने पूरा आपको उसका नोट्स भी दिया था अलग से, और ये पूरा पूरा question inter FM sensitivity analysis से उठ के आया। बहुत ही मज़ा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है इस क्वेश्चन को देखकर, और आपको भी आनंद आया होगा इस क्वेश्चन को करने में। इसमें आपको पूरा पूरा पाँच में पाँच नंबर मिलेगा। What write the risk action and risk responses. तो again risk and control matrix के ऊपर हमने क्लास में आपको बताया था, आप उसको कीवर्ड्स देखिए, रिस्क एंड कंट्रोल मैट्रिक्स। तो फटाफट जहां पर रिस्क एंड कंट्रोल मैट्रिक्स पढ़ाया गया था वहां पर आप देखिएगा, वहां पर आपको इसका आंसर मिलेगा। CASE STUDY 2, तो case study 1 was simple. Case study 2 again एक कंपनी है जो फाइबर बनाती है और डोमेस्टिक रॉ मटेरियल वगैरह यूज करती है। Credit default swap word use किया गया है, क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप भी आपको पढ़ाया गया है, ठीक है, ये सारा आपको डाटा दिया गया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और हम देखते हैं इसमें कुछ प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू पूछा गया है, तो पूरा हमें केस स्टडीज पढ़ना पड़ेगा। Fine, no problem at all. तो on the face of it MCQ तो आसानी लग रहे हैं। और डिस्क्रिप्टिव में हम आते हैं, briefly explain the strategic risk, क्या रिस्क फेस कर रहा है, what broad key risk drivers, key risk drivers के बारे में कीवर्ड्स आप देखिएगा कहाँ यूज किया गया है। रेपुटेशनल रिस्क आप देखिए कहाँ पर है, 2.7 एंड 2.8 में। Purpose of risk management framework, risk management framework के बारे में आप फटाफट कीवर्ड निकालिए और आपको एज इट इज जो बुक में दिया हुआ है वो लिखना होगा with few modification case study के हिसाब से। In your opinion what should be done to establish in house process to analyse country risk. Country risk के बारे में आपको बताया गया है क्लास में, कंट्री रिस्क फटाफट जाइए और वहां पे जो चीजें हैं वो लिखें। सो, और ये एक स्टेटमेंट है, उसको आपको थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करना है। CASE STUDY नंबर 3, तो मेरे ख्याल से इसका कोई क्लियर कट आंसर तो होगा नहीं, आपको अपने लेवल पे लैंग्वेज पे लिखना है। मैंने आपको केस स्टडीज इसी तरह से Risk Management की तैयारी आपको करवाई थी, ठीक है, फाइन। तो ये वी ए आर के ऊपर है, तो मुझे केस स्टडीज के जो MCQs है वो बड़े आसान से लग रहे हैं, ठीक है। सो मैं अभी एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, बाकी आपको कोई क्लेरिफिकेशन चाहिए कोई MCQ का तो मैं जरूर आपको दे दूंगा।
You are, you have been asked by the management of Step Oil to define the responsibilities of CRO. अब कितना अच्छा है, देखो CRO, फटाफट रजिस्टर में जाइए और CRO देखिए, चीफ रिस्क ऑफिसर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपको करवाया है, वहीं पे आपको डिटो लिखना है। तो very simple paper, very simple paper. Risk management is considered as administrative burden by some senior executive of Step Oil. What is in your opinion is creating the obstacle in implementing ERM? ERM, ERM का चैप्टर जाइए और वहां देखिए क्या वहां पर ऑब्स्टेकल है, वो आपको लिखना है, ठीक है। Knowing the view of the cyber security team in respect of ERM and BCP. ERM भी आपको कराया गया है, बीसीपी बिजनेस कंटिन्यूटी प्लान कराया हुआ है, साइबर सिक्योरिटी कराया हुआ है, उन सबको मिलाकर आपको एक ओपिनियन देना है, एक्सप्लेनेशन देना है। वो डेफिनेटली आप बुक्स का लैंग्वेज बिल्कुल यूज कीजिएगा इसमें भी। यहाँ पर ये आपको VAR वैल्यू एट रिस्क का एक आपको सिंपल सा आपको क्वेश्चन पूछा गया है, ये भी आपसे आराम से हो गया होगा, ठीक है। स्ट्रेस टेस्टिंग, मतलब मजा आ गया पेपर देखकर, मतलब आप लोग डेफिनेटली, मुझे ऐसा लग रहा है इस पेपर में आप लोग ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया होगा। स्ट्रेस टेस्टिंग अगर देखिए कीवर्ड्स मिलता है ना तो बड़ा मजा आता है। अगेन आपको मैंने एक चालीसा बुक इशू कराई थी, उससे आपको कीवर्ड्स मिला होगा। स्ट्रेस टेस्टिंग आपको डेफिनेटली मिलेगा और फटाफट जाइए और उससे आपको आंसर लिखना है। CASE STUDY नंबर 4, ठीक है। सो इसमें देखते हैं केस स्टडीज है, अभी पढ़ना तो पॉसिबल नहीं है, बट फिर भी हम एक एक चीज आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे। जब अगर आपकी आगे की क्लासेस है तो हम एक एक आपको सॉल्यूशंस इसका देंगे। अभी जस्ट एक ओवरव्यू लेकर रहे हैं हम लोग। सो RCSA अगेन ये भी, ये भी कीवर्ड में आपको मिल जाएगा RCSA, ठीक है। तो risk of service provider failing to meet the deadline in the time schedule, तो आपको एक कंप्रिहेंसिव RCSA का आपको एक लिखना है, उसका एक फॉर्मेट भी आपको दिया हुआ है बुक में, आप देखेंगे। वाओ, अल्टमैन जेड स्कोर, मैंने इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन, मुझे अभी आपको अपना प्रैक्टिकल बुक दिखाने का मन कर रहा है जो ऑलरेडी आपके पास है। चलिए मैं आपको अपना प्रैक्टिकल बुक दिखाता हूँ और सेम क्वेश्चन, सेम पैटर्न का क्वेश्चन मैंने आपको प्रैक्टिकल बुक में कवर किया था। आइए दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, मैं आपको आपकी प्रैक्टिकल बुक दिखा रहा हूँ जो आपके पास है, जो मैंने आपको ऑलरेडी 3 महीने 6 महीने पहले ऑलरेडी इशू किया था। आइए इसको देखते हैं, प्रैक्टिकल बुकलेट की ओर चलते हैं। तो आइए प्रैक्टिकल बुकलेट मेरे सामने है, ये देखिए प्रैक्टिकल बुकलेट है और ऑल्टमैन स्कोर, ठीक है। सो देखते हैं कहाँ पर है ये, आप देख सकते हैं सेम क्वेश्चन, सेम पैटर्न का क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया हुआ है। कोई भी एक क्वेश्चन देख लीजिए, ठीक है। सो लेट से मैं आपको 12 बी करके एक क्वेश्चन है वो दिखा रहा हूँ। आप देखिए यहाँ पर आप देखिए कैलकुलेट एल्टमेंट जेड स्कोर और ये सारा वर्किंग कैपिटल रिटेन अर्निंग्स दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए सेम चीज रिटेन अर्निंग वर्किंग कैपिटल दिया हुआ है। सेम कॉन्सेप्ट हमने क्लास में कवर किया था, क्वेश्चंस भी कवर किया था इसके ऊपर, ठीक है। Risk management and governance are intricately linked and the management of FTL would like to know the importance of risk management. मत पूछिए मेरे से, कुछ भी मत पूछिए। Question paper is was very very simple. Importance of risk management आपको डायरेक्टली आप बुक से देखकर आराम से लिख सकते हैं। CASE STUDY नंबर 5, ठीक है। अगेन मैं MCQ में नहीं जा रहा हूँ, बट सिंपल ही मुझे लग रहा है MCQ। और आगे बढ़ते हैं, what is the difference between AI और ML, मशीन लैंग्वेज ML, तो ये भी आपको बुक से मिल जाएगा। What are the challenges a typical company like Alcon would face while implementing AI? AI में जाइएगा वहां मिल जाएगा। And considering the nature of business of Alcon, what are the 4 areas, तो ये भी आपको डेफिनेटली बुक से मिलेगा। CRO word आपको मिलेगा, KRI भी आपको वर्ड मिलेगा, RC ऐसे भी वर्ड मिलेगा। इन सबको लेकर आपको नोट्स बनाना है, बुक से ही मिलेगा। Who conducts the R C S, RSCA, ये भी आपको बुक से मिलेगा। What process Alcon should follow before launching new product to address operational risk, operational risk भी आपको बुक से मिलेगा। Level of defense, level of defense भी आपको first level of defense, second level of defense, ये सब आपको बुक से मिलेगा। और ये सब पढ़ाया हुआ भी है। 3 recommendation in order to strengthen operational risk, so ये भी आपको बुक्स ऑपरेशनल रिस्क भी आपको अलग से कराया गया है। तो पेपर वाज वेरी सिंपल, ठीक है। आई एम नॉट कंपेयरिंग कि बाकी Elective Paper कैसा था, but this paper was really very simple. Congratulations to you all, आपने बहुत अच्छा किया होगा इस पेपर में, मेरा मानना है। एंड डेफिनेटली बहुत अच्छा आप सिक्योर करेंगे। आपको कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए किसी पॉइंट पे, MCQ पे, तो ज़रूर मुझसे पूछिएगा। हालांकि मुझे लगता नहीं कि यहाँ पर कोई डिस्कशन की बात है। आराम से आगे बढ़िए, नेक्स्ट पेपर दीजिए, फिर नेक्स्ट पेपर दीजिए। इस पेपर में मैं एग्जाम्पशन पक्का मान रहा हूँ आप लोगों का, और क्या पता हमें 90 एबव भी, 80 एबव भी मार्क्स इस पेपर में मिले। इस पेपर का जब रिजल्ट आएगा तो डेफिनेटली मैं आपके साथ शेयर करूंगा। So paper was very simple, thank you so much. आप लोगों ने बहुत अच्छा फीडबैक दिया, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि sir risk management paper was very simple. Definitely मैं आपके मार्क्स का इंतजार करूंगा और बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आगे के पेपर्स और कॉन्फिडेंटली दीजिए। इस पेपर में 70-75 मार्क्स बिल्कुल इजीली आप सिक्योर कर लेंगे। और देखिए अभी आप पेपर दे रहे हैं, आपको हो सकता है बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं होता है बच्चा, क्योंकि इस केसेस में ना डिस्क्रिप्टिव और थ्योरेटिकल क्वेश्चंस में ऐसा ही होता है। बट स्टिल मुझे बिल्कुल यकीन है कि आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। So thank you so much friends. Elective paper again आपने सही डिसीजन लिया, सही चॉइस ली, और चाहे एफ एस सी एम ही क्यों ना हो और Risk Management क्यों ना हो, दोनों ही पेपर में आप अच्छा सिक्योर करेंगे, ये मेरा मानना है। हमारी क्लास की मेहनत बिल्कुल बेकार नहीं जाएगी। आप रिजल्ट्स देखिएगा, आपको रिजल्ट्स अच्छा जरूर मिलेगा। Thank you so much friends, thank you very very much. Wish you all the best for your future papers. और अगर आपका नेक्स्ट एग्जाम है जनवरी 21 या ऑनवर्ड्स एग्जाम है तो, और आपने अगर क्लासेस ले लिए तो ग्रुप में रहिएगा, वहाँ पर हम बहुत अच्छी अच्छी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स डालते रहते हैं। और अगर आपने क्लासेस नहीं लिए तो ज़रूर एक बार क्लासेस लीजिए, क्योंकि तभी आप कॉन्फिडेंट रहेंगे। एक नंबर भी अगर आप इधर उधर हो जाता है, क्लास रहने, क्लास लेने से एक नंबर की भी बढ़ोतरी होती है। आप 40 नंबर ला रहे हैं, 39 मार्क्स वैसे लाते, एक नंबर की वजह से भी 6 महीने का लॉस बच सकता है। तो प्लीज़ ढिलाई मत करिए, जो करना है करिए, मेहनत करिए। अगर आपको लगता है कि आप खुद से कर सकते हैं, खुद से करिए, बट 1% भी आपको नेगेटिव फीलिंग नहीं लाना है, आपको पॉजिटिव सोच कर आके आगे बढ़ना है और आपको अपने टीचर्स, अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करना है। Thank you so much friends, thank you very very much.